अच्छा जी मुझे बताते चलिए का अगर आप लोंको मेरी ओडियो और विडियो सही नजर आ रही है तो ठीक है तो हम बगए टाइम्स आएके स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैं अपने बारे में बताती चलूँ आप मैंसे काफी लोग तो जानती ही होंगे लेकिन जो नहीं जानते उनके लिए मैं बताती चलूँ के मेरा नाम मरवा है और मैं एक यूट्यूब चैनल दे कुकिंग मैलोडी की फाउंडर हूँ हफते में दो बार यानि के ट्यूजडेस और सैचरडेस को में वीडियोज अप्लोड करती हूँ जिसमें बहुत ही एजी मज़ेदार और अथेंटिक रेसिपीज आपको मिलती हैं तो आप मैंसे जिन्हों ने चेक नहीं किया चैनल वो यूट्य आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है फूट कार्विंग तो पहले मैं confusion क्लियर करती चलूं कुछ लोग को confusion होती है फूट क्रेविंग में और फूट कार्विंग में तो फूट क्रेविंग क्या है पहले ये बता देते हैं फूट क्रेविंग इस सम्थिंग के आपको कोई चीज खाने का दिल चा रहा है जैसे आपका दिल चा रहा है के आज बिरियानी खानी है के यार कहीं से अभी घंटी बज़ और कहीं से बिरियानी आ जाए ठीक है जी, तो आप लोगों को हो रही है एक क्रेविंग, आपका दिल चा रहा है कुछ खाने का और कार्विंग क्या होती है, कार्विंग इस सम्धिंग जिसे आप कट करके उसे तराश के उसको खुबसूरत बना सकते हैं, किसी भी चीज को और अगर हम फूट कार्विंग की बात करें, तो फूट कार्विंग मींज हम खाने पीने की चीजों को इस्तमाल करते वे, उसको बहुत ही खुबसूरत से डिजाइन दें, उसको प्रेजेंटिबल बनाएं, और इस तरह बनाएं कि लोगों का दिल चाहे आपकी बनाईवी डि ठीक है जी, आज हम जिन चीजों से बना रहे हैं, बहुत ही सिंपल चीजे हैं, हर घर में मौझूद होती हैं, जिससे हमने खीरा लिया है, खीरा तो तकरिबन सबी घरों में होता है, प्याज है, गाजर है, टिमाटर है, और ये हरा प्याज है, ठीक है जी, अब हम सबसे पह हरी प्यास काट के ठंडे पानी में डिप कर दोंगी तब तक हम बाकी सीख लेंगे ठीक है जी तो हम स्टार्ट करते हैं हरी प्यास से अचा सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि हमें छूरी को इतनी खास जरूरी नहीं होती कि कोई स्पेशल सी नाइफ हो आपके पास आप क्या कर सकते हैं एक तो कारविंग की नाइफ आती है जो बहुती छोटी सी और बहुती पतली सी होती है लेकिन आई होब कि वे काफी घरों में अवेरिबल नहीं होती है तो आप या तो यह वाली इस्तिमाल कर सकते हैं जो नॉर्मल युनिवर्सल नाइफ होती है या फिर कोई भी छोटी सी नाइफ आपके घर में मौझूद हो वो भी अच्छा काम करेगी इंपॉर्टन बात यह है कि आपकी नाइफ काफी जादा शार्प होनी चाहिए जितनी शार्प होगी उतना जादा अच्छा रिजल्ट आएगा ठीक है जी अब हम स्टार्ट करते हैं अपनी हरी प्यास वाली कार्विंग से हमें बेसिकली इसका फ्लावर बनाना है यह आपने देखा यह हमारे पास हरा प्यास रखा है और अच्छा इसका ग्रीन पार्ट होता है और वाइट पार्ट होता है हमने इसको इस तरह से कट करना है कि थोड़ा सा हमारे पास ग्रीन पार्ट भी आए और बाकी हमारे पास वाइट पार्ट आए तो हमने इसको इस तरह से कट कर लेना है ठीक है, हमें ये वाला पार्ट यूस करना है अभी, बागी चीजों की फिकर ना करें, ये जाया कुछ भी नहीं जाएगा, मैं आपको बताती रहूंगी किस किस तरह से हम ये यूस करेंगे, कोई भी चीज जाया नहीं जाएगी, ठीक है, अब हमने ये ले लिए इसका पार्ट हमने रहने देना है, जो लाइट ग्रीन से ग्रीन की तरह जा रहे ना, इसको हम बारीक बारीक से कट्स लगा देंगे, ऐसे बिलकुल डीप, ऐसे जितने बारीक हो सके ना, आप उस तरह कर लें, ठीक है, जो भी आपको लग रहा है कि जादा चोड़ा है, उसको पारीक, ठीक है जी, यह मैं खाले इतना काफी है, यह देखें आपको नजर आ रहा होगा, अब दूसरा काम हमने क्या करना है, इसको नाइफ को इस तरह पकरना है, इसको अप डाउन, अप डाउन हर जगा से करना है, ताके यह हमारा थोड़ा सा खुला खुला सा लगे, ठी ठीक है, यह इस तरह से, ठीक है जी, यह देखें, अभी की लुक जो इसकी आ रही है, वो इस तरह से आ रही है, अब इसका ज़्यादा अच्छा जो लुक आएगा, यह कोई बात नहीं, अगर तूट जाता है, परिशान होने की जूरत नहीं है, इसमें काफी सारे हैं जो अ आ सकते हैं, साइट पे रख लें, आप लोगो के जहन में, अगर कोई भी कोईस्चन है, फूट से रिलेटेड, कुकिंग से रिलेटेड, आप लोग मुझे कमेंट्स में कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगी, अभी तो मैं ना करूं लेकिन हम जब सेशन खतम कर रहे होंगे, तो एंट पे मैं आपके सारे कोईस्चन के आंसर सेने की कोशिश करूंगी, और अगर कोई कोईस्चन मिस हो जाता है, तो भी फिकर ना करें, आपको मैं रिप्लाय में कमेंट कर दूंगी उसका आंसर, ठीक है जी, अच्छा ये हमारा होगे, अब हमें क्या करना है, फ्लावर और इसको इस तरह अपसाइड डाउन पानी में डिप कर दें, इस तरह से ठीक है, ये खुद ही थोड़ी देर में खुलके और बहुत ही स्टिफ सा बड़ा जबर्दा सुझाएगा, ये हमने कर लिया है, इसको अब हम साइट पे रख देते हैं, जब तक ये होता अब हम एक बहुती जो हम कह सकते हैं टिपिकल सी फूट कारविंग टिमाटर का रोज, सब कोई तक्रीब बनाता होगा लेकिन कुछ नों को कन्फूजन होती है, तो मैं उनके लिए बना के दिखा दूँ, हमने बहुत प्यारा सा थोड़ा सा सखत होना चाहिए टिमाटर, ऐ ठीक है जी, स्टार्ट करते हैं, हमने इसको इस तरह से गोल काटना है और इसके साथ ही बस कंटिनियूसलिए आप इसको पील करना शुरू कर दे हैं, प्यार प्यार से बिलकुल बड़ा टमाटर लेंगे तो बड़ा सा रोस बनेगा, छोटा हो तो छोटा बनेगा, दोनों बहुत प्यारे लगते हैं, बस आपको छिलका अच्छा सा उतारना है आप लोग अपने फ्रेंड्स को टैक करें कमेंट में, अगर आपको लगता है कि कोई शौक से देखेगा, किसी को इंडरेस्ट है इन चीजों में, फूड में, कुकिंग में, तो प्लीज उनको टैक कीजिए, आप वीडियो को शेयर कीजिए जितना हो सकता है कमेंट्स ने बिताईए, कौन-कौन कहां से देख रहा है हमें, ये जी, हमारा पील हो गया है, टूमेटो ठीक है, ये हमने इसका पील अउतार लिया अब सिंप्ली आपने क्या करना है, इस पील को ऐसे रखना है ठीक है और यहां से जो हमने जहां पर end किया था ना उसको roll करना शूर कर देंगे बस ऐसे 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 बस roll करना है, simple roll करना है ने सब कोई पी चीज roll करते है ना बस आराम अराम से ऐसे ऐसे roll करते हैं बहुत असन है यह चीज़ side बहुत असन होती है लेकिन जब आप देखते हैं ना इनको तो दूसरा कहता है यार ये कैसे बनाया दिखने में रगता है कि पतानी कितनी कोई मुश्किल चीज है अच्छा ये हमने रोल कर लिया अब ये जो कटिंग आएगी ना ये वाली इसको हम इसके नीचे ले जाएंगे ताकि इसका बेस की तरह ये खड़ा हो जाए इदर से नीचे ले गए इसको खड़ा कर दिया इस पे ठीक है ये देखें ये हमारा चोट ऐसा प्यारा सा रोस रेडी हो गया आप इस रोस को कोई भी अच्छी से सैलेड बनाएं उसके बीज में डेकुरेट कर सकते हैं कोई भी आपने अगर प्लैटर बनाना है उसमें आप लगा सकते हैं इस तरह के तीन चार बनाके एक साथ रख सकते हैं बहुत अच्छा सा बन जाता है ठीक है यह हमारा रोस रेडी हो गया यह देख सकते हैं ठीक है अच्छा अब हम इसको रखते हैं साइट पर यह हमारा रोस रेडी हो गया है अब हम स्टार्ट करते हैं कुकंबर से अच्छा यह हमारे पास कुकंबर है हमने क्या करना है इसका जो नीचे वाला पार्ट होता है यह वाला पार्ट यह अक्सर लोग काट के इसको फेक देते हैं लेकिन इससे भी बड़ा अच्छा साथ फूल बन जाता है वो मैं आपको दिखाँगी बाद में इसको कट कर लेते हैं अभी अलग से ठीक है ये पार्ट हमने कट कर लिया इसको हम रख देते हैं इसका हम फिलावर बना लेंगे अब आपके पास ये कुकमबर है दोनों साइट से कट हुआ हुआ है ठीक है देना है वर्टिकली ये देखें ये चीज हमें चाहिए ठीक है अभी इसका हम बात में करते हैं अभी बताते हैं इसका क्या करना है अच्छा आप चाहें तो आप स्ट्रेट भी चीज बना सकतें बिल्कुल सीधी करके उसके सिर्फ आपकी लेंथ छोटी होगी लेकिन अगर आ डाइगनली ट्राइ करती हूँ इसको हमने यहां से काटना है अब क्या करना है चोटा सा पार्ट है यहां से छोड़ देना है इसको जोड़े रहने देना है यहां से नहीं काटना है बाकी हमने थ्री फोर्थ इसका काट लेना है और जितने बारिक बारिक हम स्लाइसिस कर सकत हमने यह तीन चार पाँच और जो लास्ट वाल होगा छटा वो हमने पूरा काटना है ऐसा ठीक है तो हमने यह पीस पूरा काट लिया और बाकी हमने थोड़े सी जोड़े ने दिया है यह देखें यहां से तो पूरा नहीं कटावा लेकिन इदर से पूरा कटाओ है अब कुछ भी नहीं करना हमने क्या करना है सिर्फ इसको खोल देना है ये देखें ये खुल गया है और इस तरह से रखके थोड़ा सा हमने इसको प्रेस कर देना है ये देखें ये इस तरह से बन जाएगा इस तरह से आप बनाके तीन चार एक साथ बनाके भी रख सकते हैं और अल्टरनेटिव शेप में भी रख सकते हैं यह अच्छा लगता है अगर मैं इसको रोस के साथ भी रखूंगी ना इदर यह देखें बहुत प्यारा सा लुकाएगा इसको थोड़ा खोल दें और इसको इस तरह रख दें यह देखें कितना प्यारा साल लुकाएगा यह भी आप सैलेट्स वगएरा में यह किसी भी प्लैटर में आप सजा सकते है इसका एक और भी वर्जिन होता है वो उसके लिए बहुत ही जादा बारिक चायता है मैं देखती हूँ अगर कट जाए तो मैं आपको भी बता देती हूँ इस तरह से हमने फिर से काट लिया वोई थ्री फोर्थ छोड़के ठीक है यह हमने लिया और यह चीज बन गई ना अब आप चाहें तो लो एक को छोड़ की एक को आप फोल्ड़के पर दूसरे को छोड़के फिर आप può तरह लिए तो यह जाई है 1 जादा करेंगे तो जादा अच्छा होगा आपका अच्छा फोल्ड़ जाएगा अंदर तक यह देखें इस तरह से भी यह चीज बन जाती है आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा होगा यह ठीक है यह भी आप किसी भी चीज पहराम से तीन चार बनाएं एक साथ रखें इसके आप जादा स्लाइसिस करेंगे तो इस तरह जादा भी बन सकता है यह बहुत अच्छा लगता है यह भी ठीक है इसको भी हम साइट पे कर देते हैं यह हमने साइट पे कर दिया इसको भी अब हम एक और चीज पे आते हैं अच्छा रोज मैं आपको चाहरी थी बताना बता दूँ यह हमारे पास जो टॉप यह बॉटम पार्ट बचा था था ना कीरे का इसको थोड़ा अगर और चोटा कर लें तो जादा अच्छा रहेगा यह लैंची यह हमने थोड़ा और चोटा कर लिया यह हमारे पास आगया पीस नीचे का हमने कुछ भी नहीं करना सिर्फ यहां से ऐसे पील करना है जैसे पैटल है पतला सा छिलका उतारना है थोड़ा सा गोल करके ऐसे और बाहर की तरफ ऐसे कर लेना है बाहर पुछ करना है तो इस तरह पैटल बनेगा इसी तरह आप फिर से इसके साथ आएं पिर से ऐसे करें यह देखें यह दूसरा पैटल बन गया ठीक है फिर इसी तरह आपाएं यह देखें इस तरह से तीन हो गए और यह हो गया फूर्थ पैटल यह हो गया फाइफ ठीक है हमारे फाइफ पैटल बन गया है यह हमारे फाइफ पैटल ठीक है अब क्या करना है यह जो अंदर वाली चीज है आपने इसको राउंट करने की कोशिश करनी है यह जो अंदर से यह आ रहे है ना इसके या तो पील उतार दे हैं इसको राउंड करने किसी तरह यह यह जो बीच में से आ रहे थे हैं इनको हमने हटा दिये ठीक है बिल्कुल पर्फेक्ट राउंड होने की जुरुएत नहीं है इतना भी ठीक रहेगा यह हो गया अब हमने अंदर से इस तरह पैटर्ण देना जैसे रोस के पैटल्स नहीं होते हैं अंदर से वह और अलटनेटिवली अरेंज हुए होते हैं तो हम इसको अंदर से कार्फ करेंगे अच्छा नीचे से थोड़ा सा काट लें ताकि वह खड़ा हो सके राम से यह इतना से इस तरह से सी शेप में जादा डीप नहीं लेकिन सी शेप में हमने निकालना है और इसको बाहर कर लेना है ठीक है ये देखें नजर आ रहे हैं आप लों को ठीच से अच्छा इसी तरह हम और कर लेंगे कोशिश करनी कि दो पैटल्स के बीच में हम ये चीज़ करें ये दो पैटल्स है ना बाहर वाले इनके बीच में हम ये चीज़ करें अब हमने यहां से ऐसे लाना है सी शेप में और हमने इस तरह से कर लेना है और ये अंदर का पार्ट निकाल लेना है ठीक है जी इसी तरह अब हम आएंगे इस तरफ, इस तरफ भी सेम काम करना है, C शेप में जाना है, और ये निकाल लेना है, ठीक है, इस तरह से बन गया, अब दूसरा काम हमने ये करना है, अब ये जो दो हमने बनाएना, ये और ये, अब इनके बीच में से एक एक निकालना है, सेम तरह से इसी प्रोसिजर से, ये हम C बनाएंगे, और इसको हम निकाल लेंगे या से, ये देखें जी निकलाया हमारा, फिर इसी तरह हम यहाँ पर करेंगे, इसको भी हम ऐसे करेंगे, और इसको ऐसे करेंगे, ये हमारा निकलाया, ठीक है, जितना आप निकाल सेकें ना अंदर उतना निकाल लें, ये बहुत प्यारा बनता है, ये हम रख लेते हैं नाइफ को, ये, ये दिखें, हमारा ये, कुकंबर से भी बड़ा प्यारा सा रोस बनके रेडी हो गया है, ठीक है, ये भी बहुत अच्छा लगता है, कोई भी सैलेड बनाए है उसमें, अकसर लोग ये पार्ट फेग देते हैं, लेकिन आप इसको इस तरह से डेकुरेशन में यूज कर सकते ये भी हम रख लेते हैं साइट पर, ठीक है, अब हम आते हैं अनियन की तरफ, अच्छा ये हमारे पास प्याज है, रेड वाली जो होती है, इसको हमने चील लिया है, और टॉप और बॉटम से थोड़ा-थोड़ा सा काट लिया है, ठीक है, जिस तरह नॉर्मली हम काट के च चीलते हैं उसी तरह से, हमने इसका लोटस फ्लावर बनाने है, बहुत ही सिंपल है, हमने क्या करना है, ये हमारे पास अनियन है, इसको इस तरह रखा हमने, और बिल्कुल जब मिडल पार्ट है, इसका वहाँ पर हमने जिग-जग पैटर्ण में नाइफ से लाइन्स बनानी आपने कट लगाया, दूसरा आपने इस तरह से कट लगाया, जैसे ए बनाते हैं हम इस तरह से, इसी तरह हम ये जिग-जग पैटर्ण बनाएंगे, यहाँ पर गे, ऐसे बीच में बनाना है, पूरी अनियन के इड़कित हमने इस तरह से करना है, आप लोगों को अगर पसंद आ रही है वीडियो तो प्लीज शेयर कीजिए, दूसरे अपने फ्रेंड्स को इंवाइट कीजिए, कॉमेंट्स में बताईए कैसा लग रहा है आप लोगों को, मैं इंशालला आपके सारे क प्रेंट्स पढ़ूंगी अभी, कोई क्वेस्चन है तो आप पूछ सकते हैं, वो भी आंसर करूंगी, ठीक है, इस तरह से हमने, कोशिश करनी है, अंदर डीप आप इसको करें, ताके यह पूरा कटे हैं न सही से, यह लास्ट उन, और चैले जी, यह हमारे सारे जिग-जग कर्स लग गए इसके, आइट नो आपको जादा क्लिरली नजर आ रहा है के नहीं, यह देखें, इसके जिग-जग से इस तरह बना लिए, अब हमने इसको अनियन को खोल लेना है, एक दिफ़ा और आप अंदर इसको बुकर लें, ताके पता चल जाए के अंदर तक चले गया है सारे, और यह एजिली खूल जाए, अब हम इसको खोलते हैं, और आपको दिखाते हैं, इसका लुक कैसा है, बहुत प्यार से आपने इसको खोलना है, यह देखें, जो अंदर का रह जाए, इसको आप और डीप करके कर लें, वरना ऐसे भी आप रख सकते हैं, ऐसे भी बहुत प्यारा लगता है, ठीक है जी, यह निकल आया बहर, यह देखें जी, यह हमारे पास अनियन के लिए लीज रेडी हो गया, अब आपकी मर्जी है, आपको इससी तरह से रखना चाहते हैं, तो ऐसे भी रख सकते हैं, या आप इनकी लेयर्ज को अलग करके और इनको और आल्टरेणेटीव लिएयर्ज लगाके न, मैं इसको तो ऐसे रख लेती हूँ और इस वाले का आपको बताती हूं लेयर्स अलग करके किस तरह व्याल से करना है सेंटर पार्ट हटा देंगे क्विए बहुत ही नाजूख सा हותा है इसके लेयर्स अलग निहींगी पैस्सकी झाल निकालना है यह देखें पहली लेयर हमारी यह रही कोशिश करनी है कुछ भी ना तूटे और एजली निकल आया ठीक है यह देखें यह पहली लेयर है इसी तरह यह दूसरी और तीसरी लेयर्स अलग हो गई अब आपने यह करना है यह पहली लेयर में जो V बन रहा है ना V इसके बीच में सेकिंड लेयर ऐसे रखनी है के इस V के बीच में दूसरा पैटल है यह जैसे यह मैं रख दिया ठीक है यह दो पैटल के बीच में एक पैटल आ रहे है इसी तरह आपने अपनी थर्ड वाली लेयर को लेना है और वो भी इसी तरह आल्टरनेटिव वे में रखना है ये दो वी इस वाले और इसके बीच में आपका ये एक पैटल आगया ठीक है? और ये ज़ग छोटू हमने निकाला था इसका इसको हम ऐसी रख देंगे ये देखें, दोनों की लुक में फर्क देखें आप दो तरह के हमारे फ्लावर्स रेड़ी हो गया ठीक है जी? अब आपकी मर्जी है आपको जो भी एजी लगे खुबसूरत तो दोनों ही दिखने में लगते हैं आप चाहें तो आप इसको इस तरह रख लेते हैं या फिर चाहें तो आप इस तरह भी रख सकते हैं आराम से कोई मसला नहीं है ठीक है जी? यह हमारा अनियन का हो गया अब हमारा लास्ट पार्ट रहता है केरट्स का तो हम केरट्स का कर लेते हैं थोड़ा सा यह क्लेयर कर लेते हैं अपना बोर्ट I hope आज की वीडियो से आप लोग काफी कुछ सीखेंगे और इस चीज को ट्राइ करेंगे यकीन माने आपके जो गेस्ट से ना वो बहुत खुश हो जाएंगे साधी सी भी कोई डिश बनाई होगी ना आपने वो कहेंगे कि वा क्या बात है वो कहते हैं ना कि खाना पेट में जाने से पहली नजरों से पता चल जाता है कैसा है ठीक है यह हमने थोड़ा सा क्लियर कर लिया है अब आजाते हैं जी कैरेट की तरफ एक तो बहुत ही बेसिक सा है वो आपने कैरेट का पीस लेना है अच्छा मेरे पास थोड़ी सी पतली सी कैरिट थी I hope आपनों के पास मोटी भी available होती होंगी अच्छी सी कोई मोटी कैरिट लेंगे तो ज़्यादा अच्छा वो लुकाएगा जो मैं बताना चाहरी हूँ बढ़ कोई बात नहीं है आपनों को समझता आजाएगी किस तरह से बनाना है यह कैरिट का पीस लिया है इसे वाश करके अच्छा से पील कर लिया है अब हमने क्या करना है इसके नब पतली पतली सी लाइन्स बनानी है और देखें इस तरह से यह हमने इसको पतला सा एक हल्की सी लकीर लगाई ठीक है? और इसी तरह साइट पे एक और बिल्कुल बराबर में हल्की सी हमने यह लगा ली यह छोटी छूरी से जादा इसली हो जाएगा वैसे ठीक है? और आपने यह निकाल लिया बीच का यह देखें इस तरह से आपने इसको निकाल लेना है यह हमारा निकल आया ठीक है? इस तरह से हमने थ्री टू फोर हमने और बनानी है थोड़़धोर डिस्टेंसे अब हमने इसको रांट किया और हम फिर से इस तरह की लकीर बनाएंगे गयब देँगे ये स्ट्रेट लाइन दूसरी इसके बिलकुल बराबर में स्ट्रेट लाइन और इसको साथ ही निकाल ले ठीक है जी ये हमारी निकल आई है और इसको भी यहाँ से निकाल लेते है ठीक है, ये भी लाइन बने हमारी एक हमने इधर बना लिए एक हमने इधर बना लिए और अब हम थोड़ा से गैब दे के और बनाएंगे फिर समने गैब दे ना है और इसको इसे रखना है और ऐसे रखना है और फिर हमने इसकी यह लाइन निकाल देनी है बाहर यह देखे ठीक है यह हमें बस थ्री हो गई है वान टू थ्री जब कोशिश करें सेम डिस्टेंस से बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा लुकाएगा ठीक है फिर से हम इस तरह बना लेते हैं और इसकी भी हम निकाल लेते हैं बाहर की तरफ ठीक है जी यह भी हो गया है और मैं खाले बस एक और लाइनस में लगनी है बाकी तो हाँ एक यहाँ पर लग जाए तो ठीक हो जाएगा एक यहाँ पर लगा लेते हैं और इसको भी निकाल लेते हैं अब क्या करते हैं अक्सर लोग सैलेड में गाजर रखते हैं लेकिन वह बिलकुल ऐसी राउंड राउंड काट के लग लेते हैं वह बिलकुल भी अपीलिंग नहीं लगती वह ना वह खाने का दिल चाता है और वह पूरी सैलेड खतम हो जाएद वो गाजरें बची रहती है एक वज़ा यह भी होती है कि थोड़ी हार्ड वेजटे पर दूसरा वह लुक वाइस भी अच्छी नहीं लग रही होती है तो अब हमने क्या करें देखे हमने लाइन लगा लिये है चिक है इस तथा से हमने लाइन लगा लिये है अब हमने इसको रखना है और बस अब करने तो देखें आपके पास फ्लावर शेप में ये कैरेट्स कट के आएंगी ऐसा लगेगा जिसे छोटी-छोटी से फ्लावर्स हैं यही चीज़ आप सेम खीरे के साथ भी कर सकते हैं अगर आप इसकी ना उता रहें खीरे की और इस तरह से लाइन्स बना के करें बहुत अच ये ये देखें ये फ्लावर शेप में आपकी कैरेट्स कट हुजाएगी चोटे-चोटे से फ्लावर्स ठीक है ये भी हो गया है अब आप इस तरह सोचें ये आप ये वाली कैरेट का टीवी रखेंगे ना प्लेट में तो कितना जबर्दस वो लुकाएगा और बहुत असान है कोई मुश्किल नहीं है थोड़ी सी बस ट्रेक्टिस चाहिए हाथ साफ हो तो आपका ज़्यादा जल्दी से और अच्छा सा बन जाता है अब हम क्लियर कर लेते हैं बोर्ट को अच्छा कैरेट से एक और चीज़ भी मैंने आपको बतानी है लीफ बनाना और वो ऐसा लगता है जैसे कोई फॉल का लीफ होता है लेकिन अगेन उसके लिए भी थोड़ी मोटी कैरेटी अच्छी लगती है उससे बहुत अच्छा बन अच्छा ये हम अब हमने क्या करना है लीफ बनाना है कैरेट का इसी तरह से हमने ले ली है कैरेट का पीस ले ले जितना बड़ा आपको लीफ चाहिए आप उतना बड़ा पीस ले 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 पील कर लें गाजर को और इसको यहां से हाफ कर लें सेंटर से हाफ कर ले ये हमने हा हाफ कर ली ठीक है ? हाफ करने के बाद आप ने एक इसकी पतली सी स्लाइस काटनी है बहुत जादा बारीक ना कीजिए 17 काट न कीजिएगा थोड़ा मोता चाहिए 15 तो आप इसको इसतरह से ये अपने केरट का पीस काट लिया स्लाइस कट गया इसका ठीक है इतना ठीक है जादा पतलई जादा मौटा नहीं ठीक लगे गा अब हम इससे लीफ बनाते हैं सिम्पली आपने क्या करना है शेप देनी लीफ की हाथ बचाके अदियारस से करिएगा आपने यहां से लाना है और इसको लीव की शेप में इस तरह ले जाना है ठीक है? दूसरी तरफ से भी आपने ऐसे लाना है और लीव की शेप में आपने इसको ले जाना है ठीक है? थोड़ा सा हमने ज्यादा perfect होने की जूरत नहीं है, बस आपको ऐसा देना है कि जैसे leaf होता है, ठीक है, अब हमने क्या करना है, zigzags बनाने हैं इसके corner पे, बहुत असान है, यह रखा आपने, इस तरह से एक straight cut लगाया, और छोटा से हमने diagonal cut लगाया, और यह बाहर आगया, ठीक है, फिर हमने थोड़ा से distance छोड़ दिया, फिर हमने एक straight cut लगाया, और हमने एक diagonal cut लगाया, यह देखें इस तरह से, फिर हमने थोड़ा से space देना है, फिर हमने एक straight cut लगाना है, और हमने diagonal cut लगाना है, यह भी हो गया, इस तरह से लगा लेंगे सारे cuts, इसको निकाल लेंगे फिर हमने इसको इस तरह से करना है और ये जो लास्ट वाले इसको हम राउंड कर देंगे ताकि ये अच्छा सा लुका जाए इस तरह से ठीक है अब दूसरी साइट पे भी हमने सेम यही चीज़ करनी है अच्छा गाजर पतली होने की वज़ा से ये औरिंच पार्ट काफी कम हो गया है मेरा लेकिन अगर आपकी मोटी गाजर होगी तो ये बहुत अच्छा सा चोड़ा सा लीफ बनेगा और आप उसके अंदर मजीद भी कार्विंग कर सकते हैं तो मैं बता दूँगी लेकिन इसमें हो नहीं सकेगी छोटा सा है मैं आपको बता दूँगी किस तरह होगी वह इस तरह से सेम यही चीज़ आपने इस पर पीट करनी है ठीक है कोशिश करिएगा कि आमने सामने ही हो फिर हमने इस पर सतरह और यह लास्ट वन और यहां से हमने राउंड कर देना है ठीक है यह देखें यह बन गया लीफ अभी यह कंप्लीट नहीं हुआ है अभी इसकी बीच की हम लकीर निका देंगे अब इसका जो सेंटर पार्ट है ना इसमें जैसे हमने इधर किया था ना कैरेट्स में से लकीरे निका दी थी इस तरह ही सेंटर से एक आप लाइन बना दें ठीक है और आप इस तरह ही दूसरी लाइन भी बराबर में बना दें और इस लाइन को आप निकाल दें बाहर यह हमारे पास जो लाइन है इस लाइन को आप निकाल दें ठीक है जी यह देखें यह हमारा प्यार असा एक लीफ रेडी हो गया है यह देखें ठीक है जी इस तरह से आप तीन चार लीफ बनाके डेकुरेट कर सकते हैं आसपास रख सकते हैं बहुत ही प्यारा लगता यह भी अगें चोड़ी गाजर होगी तो जादा अच्छा बनेगा फिर उसमें क्या होता है जो ब्रॉड लीफ बन जाता है उसमें इन कट्स के बीच में भी आप मजीद होल्स इस तरह बनाके न वो और भी जादा प्यारा लगता है इसको इस तरह आप रख सकते हैं ठीक है यह भी हमारे पास रेड़ी हो गया है ठीक है अब हम टाइम आगया है कि हम वो अपना इस प्रिंग अन्यन वाला फ्लावर निकाल लें वो भी मैं आपको दिखा देती हूं कैसा हो गया है यह देखैं जी यह हमारा फुलावर आकिया है ठंडे पानी में जो हमने डाला था यह चेक करें हो यह हमारे रेडी है फुलावर ठीक है इसको भी आपको खड़ा करना है तो यहां से कट कर ले और यह खड़ा हो जाएगा इस वी समय कूँट भी यह लेंजी यह भी खड़ा हो गया इदर ठीक है यह हमारे रेडी हो गया है इसको ऐसे रख लेते हैं यह बहुत ही बेसिक सी कार्विंग थी जो मैंने आज आपनों के साथ शेयर किये इस तरह की फ्रूट कार्विंग भी होती है अगर आपनों को यह पसंद आईए तो मुझे बताईएगा और अगर आप चाहते हैं इस तरह की मैं फ्रूट कार्विंग भी सिखाऊँ थोड़ी तो इंशालला नेक्स सेशन में मैं फ्रूट कार्विंग भी सिखाऊंगी सारा depend करते हैं आपके feedback पर अगर आपको अच्छा लगाए तो फिर सिखाऊंगी मैं बताईएगा मुझे किस तरह लगाए ठीक है अच्छा ये हमारी सारी carvings रेडी हो गई है अब हम question answer session कर लेते हैं अगर किसी के पास कोई question है कुछ है तो बताएं ताके मैं आपको answer करूँ cooking से related कोई भी question हो कोई tip चाहिए हो आपको तो मुझे बताईएगा अच्छा comments पढ़ लेते हैं अच्छा मिशाल सेयदा शफाक आसेफ सेयदा दानिया वजीहा नर्जिस सलमा वसीम सेयद ताहिर शीरी जफर मिशाल वसीम हरीम जावेद सेयदा सफर जवान थैंक यू सो मच आप लोगों ने इतना appreciate किया थैंक यू सो मच Fem Trends थैंक यू सो मच अब्दलमालिक वसीम थैंक यू सो मच थैंक यू सो मच आप लोग इसको रीपले भी कर सकते हैं बाद में जब मैं पोस्ट कर दूंगी तो आप इसको रीपले करके देख सकते हैं लिंक शेयर कर सकते हैं अपने Friends के साथ, Families के साथ और आप लोग इन्शाला मैं कोशिश करूँगी अगर इसको मैं शॉर्ट करके पार्ट बाई पार्ट अपने YouTube चैनल पर भी डालती रहूं तो आप लोग वहां भी ट्यून रहिएगा ठीक है, यह हमारे हो गए है, रेड़ी सारा काम हो गया है जी चलें जी, आज के लिए इतना काफी है, फिर इन्शाला नेक्स सेशन में मिलेंगे, अगर आप लोगों ने फरमाईश की मजीद कुछ सिखाने की तो, ठीक है जी, ओके, अलाफिस